ॐ श्री गणेशाय नमः। नमः संस्कृताय। गजाननं भूतगणादिसेवितं कपित्थजम्बूफलचारुभक्षणम् उमासुतं शोकविनाशकारकं नमामि विघ्नेश्वरपादपङ्कजम्। या कुन्देन्दुतुषारहारधवलाया शुभ्रवस्त्रावृता या वीणावरदण्डमण्डितकरा या श्वेतपद्मासना या ब्रह्माच्युतशङ्करः प्रभृतिभिर्देवैः सदा वन्दिता सा मां पातु सरस्वती भगवती निःशेषजाड्यापहा। शुक्लां ब्रह्मविचारसार परमाद्यं जगद्व्यापिनीं वीणापुस्तकधारिणीम् अवध्यां जाड्यान्धकारापहां हस्ते स्फाटिकमालिकां विदधतीं पद्मासने संस्थिताम् और वंदे तां परमेश्वरीं भगवती बुद्धिप्रदां शारदां। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणीं विद्यारंभं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। सभी लोगों को नमस्कार, सुस्वागतम, नमस्कार। तो सभी लोग जो है, सभी लोग अपने सभी ग्रुप में शेयर कर दीजिए, जितने भी ग्रुप में हैं सभी लोग अपने सारे ग्रुप में शेयर कर दीजिए और क्लास को लाइक करें अगर अच्छा लगता हो तो। जिसकी जो भी और प्रॉब्लम हो आप लोग पूछ सकते हैं। तो सबसे पहली जो क्वेश्चन आज हम लोग डिस्कस करेंगे यह CTET कह सकते हैं और एमपी टेट के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। सुपर टेट के लिए आगे और भी, भी क्लासेस जो लगातार मैसेज आ रहे हैं सर सुपर टेट करवाइए अभी, तो सुपर टेट की भी क्लासेस करवाएंगे। कुछ क्लासेस पहले हम CTET की कर लें ताकि इस लोगों का जो CTET देने वाले हैं उनकी प्रैक्टिस हो जाए। तो चलिए आज का सबसे पहला क्वेश्चन क्वेश्चन है कि एक सेकेंड, क्वेश्चन है आज का सबसे पहला कि पठन पूर्व कार्यस्योद्देश्यः, पठन पूर्व पढ़ने के पहले का कार्य का उद्देश्य क्या होना चाहिए। जो पढ़ने पढ़ाने के पहले का जो हम लोग कुछ कार्य करते हैं उसका उद्देश्य क्या होना चाहिए, क्या हम लोग उस पढ़ने के पहले कुछ क्रियाओं को करते हैं। अब आपको पता ही होगा जो लोग बनाए होंगे अपना लेसन प्लान वगैरह उसमें वो दिखाते हैं कि वो पहले क्या करते हैं, तो वो सब सारी चीज़ों का करें। कठिना कठिना नाम शब्दानाम पद पुंजानाम च अर्थ निर्धारणम, जो कठिन शब्द आते हैं उनको एक, एक, एकत्रित कर करके उसका अर्थ निर्धारित करें। करें हैं मुख्य विषय वस्तु प्रस्तुत, मुख्य विषय प्रस्तुत छात्राणाम प्रेरणा, मुख्य विषय को प्रस्तुत करने के लिए छात्रों को प्रेरित करना चाहिए। या पाठ्य व्याकरण अंशानाम विवरणम, पाठ में आए हुए व्याकरण अंशों का विवरण देना, या छात्राणाम पठन कौशल मूल्यांकनम, कह रहे हैं कि छात्रों में पठन कौशल का मूल्यांकन करना चाहिए। तो प्रश्न संख्या इक्यावन में बता दे, पहले मूल्यांकन अंतिम क्रिया होती है, इसको शुरू में नहीं करते हैं, ठीक। तो सबसे पहला बात आप इसको काट कर दीजिए, यहाँ से हट जाएगा। कठिन शब्दों का जो जनरली अगर देखा जाए, आप लोग अगर जो भाषा शिक्षक होंगे स्कूलों में, वो लोग क्या करते हैं कि कोई कविता या कोई पाठ पढ़ाते हैं, उसके कठिन शब्दों को पहले लगते हैं बताने, हम्म, ऐसा करते हैं। जबकि इसके भी पहले ये चीज़ तो आपका जो भी है, लेकिन इसके भी सबसे पहले इसमें क्या आता है, व्याकरण में कुछ आए हुए व्याकरण अंशों को समझाते हैं, लेकिन व्याकरण के अंशों को उसी के साथ में समझाना तो ज़्यादा सही है। सबसे जरूरी बात है कि मुख्य विषय प्रस्तुत करने के लिए छात्रों को प्रेरित करने, अर्थात जो हमको सिखाना है पहले उसमें रुचि जागृत करें, पहले हम कुछ ऐसा करें, पहले कुछ उस पर कुछ ऐसी चर्चा करें, क्या बच्चे जानते हैं क्या नहीं जानते हैं, उस पर थोड़ी सी अगर पीछे अगर हम चर्चा करें तो हमको यह पहले प, प, मतलब समझ में आए कि इसमें हो क्या रहा है ना। जैसे सपोज करो हमको पढ़ाना है सौर परिवार ना, तो आप लोग क्या करते हैं, कुछ बच्चों से परिवार किसे कहते हैं, हमारे परिवार में कौन है, आपके परिवार में कौन है, ऐसे से करते करते फिर हमारी पृथ्वी क्या है, फिर चंद्रमा को जानते हो नहीं जानते हो, या कोई और ग्रह, फिर जाते जाते फिर सूर्य क्या है, तब बताते हो कि, तब पूछते हो कि सौर परिवार क्या है, किसी को पता है, तो बच्चा हो सकता है कह दे कि मुझे नहीं पता है, या सौर परिवार में कितने कितने और सदस्य हैं नहीं पता हो, तब हम लोग कहते हैं कि समस्यात्मक प्रश्न, और नीचे कहते हैं आइए आज हम चर्चा करेंगे सौर परिवार के बारे में। तो उसी तरीके से क्या होना चाहिए, पहले उसका क्या किया जाता है कि उस जो भी विषय वस्तु पढ़ाई जाती है उसके प्रति क्या होना चाहिए, हमको बच्चों के अंदर कुछ हम ऐसा करें, कुछ उनके पूर्व ज्ञान से कुछ इस तरीके से जोड़ें जिससे उनके मन में जिज्ञासा हो कि आज हम एक चीज़ नया पढ़ने वाले हैं और इसको ध्यान से सुनेंगे, ठीक। तो उस हिसाब से राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बावन का, छात्राः भाषाम अधिगृह्णन्ति एवं, छात्र लोग जो हैं वो भाषाओं का अधिग्रहण करते हैं और, और क्या करते हैं, आयुष्मान भव। छात्र लोग जो हैं वो भाषाओं को सीखते हैं, ठीक, समझते हैं, अधिग्रहण करते हैं, और क्या करते हैं, भाषा संरचना विश्लेषणेन या भाषा साहित्य अध्ययनेन या फिर तस्याः भाषायाः वाग्मिनां विषये ज्ञान प्राप्त्याः या सहजान्तः क्रिया परिसरे भाषापयोगेन। अब ये पूरे के पूरे अगर ऑप्शन को आप खंगालेंगे, देखेंगे, समझेंगे तो एक बात इसमें से बावन में निकल करके आएगा क्या, कि छात्र छात्र लोग जो है भाषा का अधिग्रहण करते हैं और उसका प्रयोग भी करते हैं ना, ये हो सकता है सहज सहजांतः क्रिया परिसरे, तो यह डी वाला कुछ सहज लग रहा था, लेकिन कह रहे हैं कि छात्र जो है भाषा का अधिग्रहण करते हैं एवं साहित्य का अध्ययन करते हैं। अब अब भाषा साहित्य का अध्ययन तो अध्ययन से जो है ये होता है ना, भाषा साहित्य के अध्ययन से भाषा साहित्य के अध्ययन से भाषा अधिग्रहण करते हैं, यह बात होगा। एवं जो यहाँ पे लगा दिए हैं और जो अर्थ दे रहा है उसके हिसाब से तो डी हो जाता। क्या कि फिर सहज रूप से देखो जो हम सीखते हैं उसका प्रयोग करते हैं, तब तो डी हो जाता कि भाषा प्रयोगे न, लेकिन भाषा प्रयोगे न यहाँ पे तृतीया लगाए हैं प्रयोग से, तो सहज रूप से क्रिया परिसर में जो भाषा प्रयोग से इसके, तो इसलिए यहाँ पर जो है थोड़ा ये डिसऑर्डर लग रहा है, तो इसके साथ हमको जाना पड़ेगा। ये वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे ए एवं, इसको अगर हम छोड़ के देखें कि छात्राः भाषाम अधिग्रहणन्ति करें, छात्र जो है भाषा को अधिग्रहण करते हैं किससे, भाषा साहित्य अध्ययन से, भाषा साहित्य अध्ययन से, मतलब जो साहित्य माने जो लोक कथाएं होती हैं, जो कथाएं होती हैं उसको सीखने से, वो जब वो लोग उसको करते रहते हैं तो उससे क्या करते हैं, धीरे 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 वो समझते हैं, करते हैं। तो यहाँ पर यह अपर लेवल का क्लास है, सिक्स टू एट्थ लेवल के क्वेश्चन है, तो इसमें इसका आंसर माना गया है बी। लोगों का विचार जाता डी तक, जैसे अगर हिंदी में लिख के आता कि छात्र भाषाओं का, भाषाओं को सीखते हैं और उसका प्रयोग करते हैं, ये हो जाता, तो यहाँ पे हो जाता। लेकिन भाषो भाषा उपयोगेन, भाषा उपयोग से, तो यहाँ पर इसलिए यहाँ पर थोड़ा सा सेट नहीं बैठ रहा था, तो फिलहाल यह बी वाले पे माना गया है, बी जो इसका राइट आंसर लिया गया है आयोग के द्वारा वो बी लिया गया, और उसका आधार वही है कि भाषा का जो अधिग्रहण है वह वो सीखते हैं किस तरीके, भाषा साहित्य के अध्ययन से। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदा अध्यापिका पत्रम लेखितुम, जब अध्यापिका पत्र को लिखने के लिए गोष्ठी चर्चा अनंतरम, गोष्ठी चर्चा के बाद आदिशति आदेश देती है, तब वह क्या करती है? अर्थात गोष्ठी चर्चा के बाद, गोष्ठी के बाद अध्यापिका क्या कर रही है, अध्यापिका क्या कर रही है गोष्ठी के बाद? पत्र लिखने के लिए, पत्र लिखने के लिए कहती है, आदेश देती है कि आप गोष्ठी चर्चा मतलब जो भी है, गोष्ठी मतलब समझ रहे हो ना, चार छह दस बालक जो भी लोग हैं, सम्मेलन कर लो, बैठ लो, पहले बातचीत कर लो, फिर उस पर क्या करो, तुमको यहाँ पर एक पत्र लिखना है। तो यह क्या है? बहुविध भाषा कौशलानि एकत्रीकरोति, पारंपरिक विधानाम अनुसरति, प्रायः छात्राणां भ्रमम् उत्पादयति, भाषा बोधने प्रत्यक्ष विधानम अनुसरति। मैं आपको बताया हूँ कि ये जो आ, करीब 2015-16 के आसपास में 17 में जितने भी परीक्षा हुई हैं खासतौर पे संस्कृत में, तो जो वहाँ पे जो भी आयोग में बैठा हुआ व्यक्ति है उसको पता नहीं, हमको लगता है कि शायद इस बात का ज्ञान है कि लोग जो है केवल कीवर्ड देख करके टपका देते हैं, कीवर्ड देख कर करके ही केवल आंसर दे देते हैं, या कुछ शब्दों के माध्यम से ही केवल उत्तर दे रहे हैं। तो वहां पे जो क्वेश्चन बनाने वाला है वो कुछ आप देखोगे ना तो हर विषय की जो हर विषय का पेपर उसकी प्रकृति से थोड़ी अलग लगती है। हर में देखोगे तो छात्र केंद्रित परीक्षा हो, छात्रों पर आधारित हो, छात्रों के हित के लिए बहुत सारी बातें हों, लेकिन इसमें जो है बहुत बार जो है टीचर की जिम्मेदारी के से पर आधारित क्वेश्चन मिलते हैं देखने को। क्या मिल रहा है? जब अध्यापिका पत्र लिखने के लिए गोष्ठी चर्चा के गोष्ठी चर्चा के बाद आदेश देती है, तब वह सामान्य वह अध्यापिका क्या यहाँ पर प्रश्न संख्या तिरपन में कौन सा सेट खाएगा? क्या बहुविध भाषा कौशलानि एकत्रीकरोति? अब सोचो, अगर कोई बहुत ज्यादा सोचे तो ये भी तो सोच सकता है कि आ, वो बहुत सारे अन्य अनेक भाषा कौशलों को एकत्रित कर रही हो, तो अध्यापिका थोड़ी ना एकत्रित करेगी, मतलब अध्यापिका को इसका क्या लेना देना। पारंपरिक विधान अनुसरती, अब परंपरा में ऐसा होता था या नहीं होता था, अब इस चीज की जानकारी होना चाहिए। प्रायः छात्राणाम, ये तो गलत, बिल्कुल गलत हो गया। भाषा बोधने प्रत्यक्ष विधानम अनुसरति, यह प्रत्यक्ष विधान है कि आप सीधे सीधे हमारे सामने बैठ कर करके अभी चर्चा कर लो कर लो, फिर उसके बाद लिख को दे दो प्रत्यक्ष रूप में, ठीक, इसको कहता है प्रत्यक्ष विधान। हम्म तो डी हो जाएगा। समझना पड़ता है ए और डी में यहाँ सस्पेंशन है। मैं आपको बताया हूं कि आपका ज्ञान ऐसा होना चाहिए कि कम से कम दो ऑप्शन तक जरूर पहुंच जाइए, फिर दो ऑप्शन में आप सोचिए कि क्या यहाँ के लिए जरूरी है। तो यहाँ ए और डी तक जो पहुंचे हैं उनका ज्ञान लगभग सही काम कर रहा है, बस किसी एक पर स्थायित्व होने की जरूरत, स्थायी होने की जरूरत है। डी हो गया। मैं थोड़ा सा इसलिए देखो घुमा के चर्चा करता हूं ताकि जो लोग बच्चों की सोच में क्या है और जो उत्तर देने वाले की सोच में क्या है, मैं दोनों के की ओर चर्चा करने की कोशिश करता हूं, मेरी यह कोशिश रहती है। हम्म नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्र ही अवबोधनम अत्र परिणामकारी भवति। चित्र के द्वारा सीखना यहाँ परिणामकारी होता है, कहाँ, किसमें? शुद्ध हिंदी, देखो यही होता है कि अगर संस्कृत में लिख करके दूसरे भाषा में ट्रांसलेशन करो, या ऐसा सोचो कि हिंदी में लिखो फिर इंग्लिश में ट्रांसलेशन करो, और इंग्लिश में लिखो और फिर हिंदी में ट्रांसलेशन करो, वो जितना अच्छा हिंदी में लिखा हुआ होता है उतना अच्छा इंग्लिश से हिंदी में ट्रांसलेशन वाला अच्छा नहीं होता है, वो सही बैठता नहीं है। वही हाल यहाँ पे है कि अगर आप संस्कृत से हिंदी में समझने की कोशिश कर रहे हो तो ट्रांसलेशन में के, में, पे, चे, टे, इन सबको बड़ा सही तरीके से बैठाना पड़ता है, अदरवाइज थोड़ा जैसे मतलब एकदम एकदम फेमिलियर नहीं लगता है। चित्र ही अवबोधनम, चित्रों के साथ में अवबोधन, अवबोधन तो यहाँ सीखना, ठीक। अब सीखने के लिए अब वही बात, ज्ञानार्जन करना। अब ज्ञान, ज्ञान कहा जाए तो वो अलग समझ में आता है, शिक्षा कहा जाए तो वह अलग कहा समझ में आता है। ज्ञान अक्सर करके लोगों को लगता है कि वह कौन सा ज्ञान हो सकता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, आध्यात्मिक ज्ञान। आध्यात्मिक शिक्षा नहीं बोलते हैं, आध्यात्मिक ज्ञान बोलते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर हिंदी में जैसे लगता है कि यहाँ इसका मतलब इसका मतलब कुछ हो सकता है। यहाँ देखिए चित्रों के साथ सीखना यहाँ परिणामकारी होता है कहाँ, वाक कौशल वर्धन में। देखो सभी जगह वर्धन लिखा है, मतलब सीखने में नहीं, उसको वर्धित करने में, मजबूत करने में। वाक कौशल वर्धन में, श्रवण कौशल वर्धन में, साहित्यिक कौशल वर्धन में या कला कौशल वर्धन में। प्रश्न संख्या चौवन, उत्तर क्या बनेगा? तो एक सेकंड रुकिएगा आप, थोड़ा सा बच्चा है चिल्ला रहा है। हाँ, तो यहाँ पर देखिए आप ध्यान से, चित्र के साथ में सीखना इस किसमें परिणामकारी होता है, यहाँ पर परिणामकारी होता है किसमें आप लोगे, इसमें प्रश्न संख्या चौवन में किसको लोगे? निश्चित तरीके से आप कह सकते हो जब चित्र के साथ में अगर कर रहे हो तो कला कौशल वर्धन में कहा जाएगा, कला कौशल वर्धन में, ठीक है। व्यापक मूल्यांकन नाम, व्यापक मूल्यांकन का नाम है। अब आप लोग बताइए व्यापक मूल्यांकन का नाम क्या है, थोड़ा पढ़िए, समझिए, उत्तर दीजिए। व्यापक मूल्यांकन, अच्युतम केशवम। तो इसमें क्या आप करोगे, करें व्यापक मूल्यांकन नाम है, व्यापक मूल्यांकन का नाम है विद्या विषय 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 आकलनम, शैक्षणिक सहशैक्षणिक क्षेत्रेषु आकलनम, सारांकन, वही सारांश से रिलेटेड है ना, सारांकन द्वारा संज्ञान कौशलानाम आकलन, या फिर गृह अध्ययन योजना कार्य द्वारा संसाधनात्मकतायाः आकलनम। प्रश्न संख्या पचपन, ध्यान दीजिएगा। व्यापक मूल्यांकन क्या होता है, आप पढ़े होंगे सतत एवं व्यापक मूल्यांकन। व्यापक का मतलब सब कुछ को लेते हुए, माने हर तरीके से सतत लगातार व्यापक ना, क्या हो जाएगा, शैक्षणिक सहशैक्षणिक आकलन, शैक्षणिक और सहशैक्षणिक, बिल्कुल करेक्ट। देखो यह मूल्यांकन वाले फिक्स क्वेश्चन होते हैं, एक तो निदानात्मक परीक्षण से आता है, मूल्यांकन से क्वेश्चन आता है, उपचारात्मक शिक्षण से आता है, और कभी-कभी ये होता है कि बच्चा अपनी जो भी कुछ नया देखा पढ़ा उसको नहीं समझ में आ रहा है तो वह क्या करेगा, तुरंत गुरु से पूछेगा या उसको समझने की कोशिश करेगा। इस टाइप के क्वेश्चन जरूर आते रहते हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। व्याकरण बोधन से उपयोग, व्याकरण का जो उपयोग है, व्याकरण ज्ञान का जो उपयोग है, व्याकरण बोध का जो उपयोग है वह है निरर्गल भाषण शक्ति अभिवर्धनम, साक्षरता अभिवर्धनम, संख्या वृद्धि, यथार्थता अभिवर्धनम। प्रश्न संख्या छप्पन। मैं आपको बता दूं कि व्याकरण बोध जब आप, जैसे मान लीजिए अभी हम बोल रहे हैं संस्कृत या हिंदी बोल रहे हैं, चाहे जैसे बोल रहे हैं, लेकिन जब हम उसका व्याकरण जान जाएंगे, नियम जान जाएंगे, तो उसमें क्या करेंगे, और शुद्ध करने लगेंगे। तो क्या हो जाएगा, यथार्थता को और बढ़ाएंगे, माने और शुद्ध करने की कोशिश करेंगे। तो इस पे क्या हो जाएगा, यथार्थता अभिवर्धनम, माने यथार्थता मतलब शुद्धता का और बढ़ाव हो जाएगा छप्पन में। नेक्स्ट क्वेश्चन आना, समृद्ध शक्ति शक्तिम समूह अस्मिन समानो भवति। कहना है जो समृद्ध माने मिली जुली शक्ति समूह यहाँ पर समान होती है, किसमें, लिंगे वयसि च, सामाजिक स्तरे ज्ञान कौशलयोः ज्ञान और कौशल, आर्थिक स्तरे आर्थिक स्तर में। तो प्रश्न संख्या सत्तावन, उत्तर क्या होना चाहिए। वैसे जो यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है वो, वो ऐसा बनाया गया है कि सेटिंग बन जा रही है इनकी ना, नहीं तो अगर देखा जाए तो यहाँ द्वंद्व समास में देना चाहिए था कि मिश्रण में शक्ति समूह यहाँ पर समान होता है, यहाँ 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 ऐसा कुछ करते हैं, मतलब कुछ कलेक्टिव नाउन वाला कुछ देते हैं, लेकिन ऐसा लिख दिए हैं आर्थिक स्तर में, यहाँ केवल लिखे हैं ज्ञान और कौशल में, <laughs> ज्ञान ज्ञान कौशल यो सामाजिक स्तर, सामाजिक स्तर में समृद्ध शक्ति समूह समान होती है। शक्ति, शक्ति के लिए बात कर रहे हैं और उसमें ज्ञान का ऊपर नीचे लेयरिंग हो सकता है। ज्ञान और कौशल ऐसा लग रहा था कि दो लोग यहाँ पे हैं, फिलहाल यहाँ पर मिश्रण के बारे में बात किया जा रहा है। लिंग, लिंग में अगर कोई कहे कि लिंग में, लिंग भी सम, लिंग भेदभाव ना किया जाए उस तरीके से होता है, लेकिन लिंग वयस चल, लिंग और जो वयसी, वयसी का क्या मतलब यहाँ पर निकलेगा, मतलब एक विशेष कुछ अलग चीज है जिसको हम अलग कर करके देखते हैं, ठीक है, वो यहाँ पर अलग बात है। तो ये चीज भी नहीं, सामाजिक स्तर में प्रश्न संख्या सत्तावन में करेक्ट होगा कि सामाजिक स्तर में समृद्ध शक्ति समूह क्या होती है, समान होती है, अर्थात मिली जुली को हम एक सबका समान मानते हैं। जैसे मान लीजिए कि दस लोग मिलकर के किसी काम को किए हैं, दस लोग मिलकर करके कोई काम किए हैं, तो अब उसमें दसों को बराबर हिस्सेदारी मिलेगी, उसका लाभ या नुकसान जो भी होगा दसों को बराबर मिलेगी। इस तरीके के लिए यहाँ पर यह बता रहे हैं। हम बताए हैं कि सीधे चाइल्ड सेंटर्ड पे बात कम करते हैं संस्कृत वाले, जितने भी बने थे, पुराना क्वेश्चन निकाल के देखो, इसीलिए लोग भ्रमित हो जाते हैं।
पठित ग्रहण परीक्षायाम ईदृशाः प्रश्नाः भवन्ति। पठित पढ़ी हुई, ग्रहण माने पढ़ करके ग्रहण करना, पढ़ करके ग्रहण की हुई, परीक्षा माने उसकी परीक्षा, ईदृशा उसमें जो प्रश्न होते हैं कैसे होते हैं, माने अगर पढ़ करके आप ग्रहण किए हों तो उसकी परीक्षा के लिए किस टाइप के प्रश्न होते हैं। ए पाठ्य ज्ञानम सामग्रेण परीक्षन्ते, ए पाठ्य ज्ञान का समग्र रूप से परीक्षण करते हैं। ए छात्रान् निर्दोषाणि उत्तराणि लेखितुम प्रोत्साहयन्ति, ए छात्र देखो प्रोत्साहन तो लगा दिए, लेकिन यहाँ क्या लगा दिए कि ये छात्रों से निर्दोष आने मतलब बिना किसी गलती के उत्तर देने के लिए प्रोत्साहित करेंगे। अब बिल्कुल एकदम एग्जैक्टली प्रोत्साहित तो ठीक है, लेकिन एग्जैक्टली करेक्ट वाली बात, इससे अच्छा कुछ देख लेते हैं। पढ़ करके ग्रहण किए हुए बातों का परीक्षा करना है, जो पढ़ करके ग्रहण किया गया उसकी उसकी परीक्षण में। ए अवधारणेन साकम माने यह अवधारणा के साथ साथ अनुमानम व्याख्यानम मूल्यांकनम च परीक्षन्ते, माने अनुमान, व्याख्यान और मूल्यांकन का भी परीक्षण करते हैं, माने कुछ ज्यादा नहीं है। हम्म अब नहीं समझ में आ रहा है, थोड़ा धीरे धीरे देखो, ये ज्यादा इसमें क्षेत्र आ गया है कि किस किस तरीके से, जो ज्यादा स्पष्ट तरीके से लिखा जाता है अक्सर करके वही करेक्ट हो जाता है, वही बड़ा भी हो जाता है उत्तर। ठीक, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी करेक्ट है। ए पाठ्यगत शब्दानां संरचना से प्रमुखता, देखो अब यहाँ पाठ्यगत शब्द और संरचना बहुत ज्यादा डीपली बात करने लगे कि शब्द भी और संरचना भी इसके इस पर आधारित होते हैं, नहीं उतना ज्यादा कठिन करोगे सब फेल हो जाएंगे। समग्रेण परीक्षन्ते, ये पाठ्य ज्ञान पाठ्य ज्ञान को समग्र रूप से परीक्षित परीक्षा करते हैं, इसको भी नहीं माना गया है। निर्दोष रहित मतलब देखो प्रोत्साहन शब्द मिला लेकिन यह गलत रहा, क्योंकि यह कहें कि बिना दोष के उत्तर लिखने के लिए प्रोत्साहित करेंगे, ऐसा यहाँ प्रोत्साहन नहीं किया जाता है। यहाँ करें कि अवधारणा के साथ साथ अनुमान, व्याख्या, अनुमान और व्याख्या का मूल्यांकन के मूल्यांकन का परीक्षण किया जाता है पठित ग्रहण परीक्षा में, माने पढ़ कर करके जो ग्रहण किया गया उसमें ना, कि इसकी कॉन्सेप्ट क्या है। अवधारणा मतलब कॉन्सेप्ट, अवधारणा को अंग्रेजी में कहते हैं कॉन्सेप्ट, ठीक है, कॉन्सेप्ट और उसका एक्सप्लेनेशन, वो, वो जो हम समझा रहे हैं वो बच्चा उसको किस तरीके से समझ रहा है और वो उसको एक्सप्लेन कितना कर पा रहा है उस बात का। कई बार आप देखोगे कि इसका हिंदी या अंग्रेजी रूपांतरण में अगर क्वेश्चन रहता है तो कुछ वो अलग प्रभावशाली रहता है। हमको लगता है कि उस भाषा में क्वेश्चन बना करके इस भाषा में ट्रांसलेशन करवाए जाते हैं, हमको हमको पता नहीं क्यों ऐसा लगता है, इसीलिए इसको समझने वाले इस तरीके के ट्रांसलेशन किए हैं। अगर इसी भाषा में सीधे क्वेश्चन बनाने वाला बनाता तो शायद कुछ और और बेहतरीन बनाता। क्यों? क्योंकि संस्कृत भाषा में जो संस्कृत व्याकरण का क्वेश्चन बन के आता है, साहित्य का बन के आता है, वो बिल्कुल स्टैंडर्ड होता है, बिल्कुल समझ में आता है कि यहाँ क्या कह रहे हैं। इसमें थोड़ा सा तालमेल कुछ इधर उधर लगता है।
शिक्षकाः छात्राणां शारीरिकं दंडम न कुर्युः, शिक्षक लोग छात्रों को शारीरिक दंड न करें। अब बताओ, न कुर्युः, न देवें या न करें, अगर इसका हम शाब्दिक ट्रांसलेशन करें तो यही ना बनेगा कि शिक्षकाः छात्राणां शारीरिकं दंडम न कुरुः यतः, शारीरिक दंड न करे मतलब शारीरिक दंड न देवे, शिक्षक लोग बच्चों को शारीरिक दंड न दें। यतः सा अपायकारिणी, सा छात्रेषु मनोभारम भयम च उत्पादयन्ति, मतलब अगर दंड दोगे तो क्या करेगा कि यह सही नहीं है और यह छात्रों के मनोभार को, भय को उत्पादित करता है, मनोभार और भय को जो कहते हैं ना उसको उत्पादित करता है। यह केवल शिक्षकानाम भाव रचना, यह केवल शिक्षकों की भाव रचना, बस देखो भाव रचना है, अरे बत, आगे पूरी बात लिखो, भाव रचना को बताती है, दर्शाती है, निर्धारित करती है, नहीं बस उतने लिख के छोड़ देंगे। सा केवलम शिक्षकानाम भाव रचना, यह केवल शिक्षकों की भाव रचना है। न अस्ति लगाए न संति लगाए, कुछ भी नहीं लगाए, पूरी वाक्य एग्जैक्टली नहीं लिखा रहेगा इसमें। सा माता पितरो क्रोधयति, वह ये, ये, ये दुनिया भर का जो तामझाम उल्टा पुल्टा वाला रहता है उसको तो पहले काट के हटा दिया करो। केवल लगा है ये भी कट जाएगा। अब देखो ये सही नहीं है सीधे सीधे, लेकिन क्यों ना मारे, क्यों शारीरिक दंड न दें? क्योंकि शारीरिक दंड जो है, शारीरिक दंड छात्रों के मनोभार, मनो को मनोभार मतलब एक देती माने एक तरीके से मानसिक भार हो जाता है उनके ऊपर, और साथ ही साथ उसमें भय का उत्पादन करती है, जिससे बच्चा आगे और सही नहीं कर सकता। आयुष्मान भव, दिग्विजयी भव, चिरंजीवी कीर्तिमान भव। सभी लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें। लेकिन आज से जो है टाइमिंग चेंज कर दिया गया है, तो आप सभी लोग इस टाइम पर उपस्थित हो जाया करें और आगे चलते हैं। तो इस वाले प्रश्न में बी आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, बी वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं। देखो हमारे साथ में डिस्कशन जरूरी है, पेडागॉजी का अगर डिस्कशन कर लिए तो बहुत मजा हो जाएगा। हाँ चलिए कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, पढ़िए और सभी लोग शेयर जरूर कीजिए। अभी देख रहे हैं संख्या थोड़ी कम है, कहाँ चली गई समझ में नहीं आ रहा है। चलिए इस इस समय भी लोग आ जाएंगे, शेयर जरूर कर दीजिए सभी लोग। शिशोह सर्वांगीण अभिवृद्धि द्योतयति। अब शिशोह लिखा गया है, शिशु से शिशोह बना है बच्चों में। शिशु अगर हम कहें मान वही अब बच्चा ही रहेगा, छोटा शिशु, आप जानते ही हैं कितना साल का, बहुत दो साल तीन साल। अभी दो साल के बच्चे में तो सीधे पढ़ने नहीं जाएगा, थोड़ा सा बड़ा ही ले लेते हैं, मान लेते हैं एक दो कक्षा का बच्चा हो, शिशु स्तर का प्ले ग्रुप का बच्चा, उसके सर्वांगीण अभिवृद्धि। अब सर्वांगीण विकास कहें या सर्वांगीण सर्वांगीण अभिवृद्धि, अभिवृद्धि देखो जब हम लोग पढ़ते हैं कि अभिवृद्धि और विकास दोनों अलग होते हैं ना। अभिवृद्धि और विकास मतलब वृद्धि और विकास, वृद्धि कैसा होता है, विकास किस स्तर तक जाता है, वो आप लोग पढ़े होंगे सीडीपी वगैरह में। तो उस शब्द से अगर यहाँ पर ट्रांसलेट किया जाए तो थोड़ा हम लोग दूसरे साइड चले जाएंगे, लेकिन हमको समझना यही सर्वांगीण अभिवृद्धि माने हर तरीके से विकास से ही संबंधित लेंगे, हर तरीके से वृद्धि ना, सर्वांगीण वृद्धि। नमः संस्कृताय, नमः संस्कृताय, आयुष्मान भव, दिग्विजयी भव, चिरंजीव शशि भव, कीर्तिमान भव। द्योतयति, तो कह रहे हैं कि यह द्योतित करता माने यह बताता है, यह स्पष्ट कर रहा है किसको। देखो यहाँ वृद्धि है, वृद्धि जैसे शारीरिक शारीरिक मानसिक ये सब जो हाथ पैर का बढ़ना होता है वृद्धि होती है ना। तो दैहिक मानसिक भावात्मक सामर्थ्यानाम सामर्थ्य नाम अभिवृद्धि। अब देखो, अब यहाँ पर जो दिया है दैहिक मानसिक ना, यही होना भी चाहिए, क्योंकि यह वृद्धि लिखा है, विकास नहीं लिखा है। छात्रान बहु समन्यान कर तुम विशेष शिक्षण नहीं, बहुत हर तरीके से शिक्षो स्वाभाविक वृद्धि स्तराणाम नहीं, ये भी नहीं। यस्मिन, ये देखो बड़ा वाला, थोड़ा ध्यान दो, ए और डी में ध्यान, डी डी एक तो देख लिए, डी में यस्मिन कस्मिन्नपि कार्य परिसरे, इसमें कहीं भी किसी भी कार्य परिसर में कार्यम कर्तुम, कार्य करने के लिए छात्रेभ्यः छात्रों को औद्योगिक शिक्षण प्रदान, अब इतना कठिन शिक्षण प्रदान करने की कोई जरूरत नहीं है, इतना कठिन शिक्षण देने की जरूरत नहीं होती है। औद्योगिक शिक्षण, वैज्ञानिक शिक्षण दें, हम तमाम बड़े बड़े रिसर्च करवाएं, ऐसा उद्देश्य नहीं होना चाहिए। ऐसा उद्देश्य का यहाँ पर कोई मतलब नहीं है। इसका मतलब जो वृद्धि है, वृद्धि से ही मतलब है, जो दैहिक मानसिक जो भावात्मक विकास होते हैं, वृद्धि होती है, उसी से मतलब है। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, तो यहाँ पर यही करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब हम कुछ फिर से एक नए साल के क्वेश्चन पेपर को फिर से उठाएंगे, जिसमें आप लोगों को पता होगा कि शुरू के पंद्रह क्वेश्चन या कभी-कभी अंत में भी पंद्रह क्वेश्चन शुरू के अक्सर करके जो आपके होते हैं पैसेज से होते हैं, और अंत के जो पंद्रह क्वेश्चन हैं पेडागॉजी से होते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि पैसेज वाले में लोगों का अच्छा पकड़ हो गया होगा, तो इसलिए पेडागॉजी कम हुई है। तो पेडागॉजी वाले क्वेश्चन को लोग कह रहे थे कि सर थोड़ा डिस्कशन अधिक कर दीजिए, तो मैं कुछ ज़्यादा ही क्वेश्चन का जो है पहले पेडागॉजी वालों को समझा दूं ताकि आप लोगों को समझने करने में आसानी हो। और ऐसा हम उम्मीद करेंगे कि सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन डाकते डाकते आपका ज्ञान इतना काम करने लगेगा संस्कृत विषय में कि आप बहुत अच्छे से आंसर को पकड़ने लगोगे। हम्म ये इसमें मान के चलो चौदह पंद्रह नंबर से लोग सही कर देते हैं, पंद्रह क्वेश्चन में करीब चौदह पंद्रह सही कर देते हैं, इतना तक सही कर देते हैं। और कहोगे ऐसा क्यों? क्योंकि जब पोल वाला सिस्टम था तो उसमें नाम लिख के आता था कौन कितना पाता है, तो उस पर हम लोग चेक कर लेते हैं। बच्चे अगर ठीक से अगर सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन समझ लिए तो वो कर, करने लगेंगे, बहुत अच्छे से करेंगे।
बस वो सौ डेढ़ सौ करें। यहीं जब कोई पेड क्लास लेता है, पेड करके आता है तो हर एक क्लास को करता है, छूट जाता है तो रिकॉर्डिंग देखता है। और वहीं जब यहाँ पे यूट्यूब पर हम लोग फ्री क्लास देते हैं तो इसको कोई देखा नहीं देखा, दो दस दस मिनट देखा, बीस मिनट देखा, भग जाता है। और कुछ लोग ये सोचते हैं कि हमारे पास तो पेड़ नहीं है, हम नहीं पढ़ पा रहे हैं, हम कैसे पढ़ें। अरे महापुरुष, यही चीज़ है, वो गलत कुछ भी नहीं पढ़ा रहे हैं हम। हमारे स्वभाव से आप लोग परिचित ना हुए हों तो परिचित हो जाएंगे, जो है वही करेंगे, ठीक है ना। हाँ कोई बात नहीं, हाँ पकौड़े जरूर बनाते रहो, पकौड़े बनाओ खाओ। तो कुल मिला जुला कर करके हम लोग क्या करेंगे, तमाम प्रश्नों को करते हैं और उसमें कोई दिक्कत नहीं है। Paid class A class O class में हम सर नहीं, अरे है जहां भी पढ़ रहे हो पढ़े पढ़ते रहो। और हमारी जो पेड क्लास अभी अपने पूरे ऐप पे चल रही है उस पर जा करके सभी लोग ले सकते हैं। अभी नए नए जो है तमाम ऑफर बताए जा रहे हैं और अभी आप लोगों को फिर से बता दिया जाएगा। हाँ तो पेडागाजी पे ही तो काम कर रहे हैं। सर्वाधिकम समीचीनम विकल्पम चित्वा निम्नलिखित प्रश्नानाम उत्तरम देता। मैं गारंटी के साथ कर रहा हूं कि पैसेज और पेडागाजी CTET का वही बच्चा कर पाता है जो संस्कृत में अनुवाद जानता हो, और अनुवाद वही जानता है जो पढ़ेगा, जो कहानियों को पढ़ेगा संस्कृत में, जो जो श्लोकों को पढ़ेगा। और इसमें से हम ये देखते हैं कि 90% बच्चे ऐसे होते हैं जो कभी भी कोई कहानी को पढ़ना पसंद नहीं करते हैं, कभी कोई श्लोक वगैरह नहीं पढ़ना पसंद करते हैं, अनुवाद पढ़ना पसंद नहीं करते हैं। ऐसे ही बच्चों का संस्कृत का CTET में पेपर गड़बड़ होता है, क्योंकि वो पढ़ करके समझे नहीं पाते हैं कि है क्या है। ये समझ जाएं काम बन जाए, समझ ही नहीं पाते हैं। चलिए आगे देखते हैं। सर्वाधिकम समीचीनम विकल्पम चित्वा निम्नलिखित प्रश्नानाम उत्तरम दीयताम। सर्वाधिक समीचीन विकल्प को चुन कर करके जो सटीक उत्तर रहे, इसमें से सर्वाधिक समीचीन जो उत्तर रहे उसको आपको करने हैं। तो लेख लघु वर्तते चेत तृतीय पुरुषे पूर्णयतु विना अप्रस्तुत वाचा अध्वन्यात्मक रीत्या तथा अतार्किक रीत्या पूर्णयतु। कह रहे हैं कि लेख लघु वर्तते, एक लघु लेख में माने छोटा लेख में बताया जाता है कि तृतीय पुरुष पूर्णयतु बिना, तृतीय पुरुषेषु तीसरे पुरुष के पूरा करने के बिना ही, ध्यान देना अप्रस्तुत वाचा माने प्रस्तुत वचन न हो, अध्वन्यात्मकता मतलब ध्वनि के रीति में माने ध्वनि के फॉर्म में न हो, अतार्किक रीत्या पूर्णयतु मतलब बिना तर्क से ही दिया जा रहा है। अब बताओ वह किसमें होता है? समाचार पत्र लेखन में होता है, वर्गीकृत प्रकरण में, विज्ञप्ति या प्रतिवेदन। तो जो लोग सीबीएसई बोर्ड की एनसीईआरटी पढ़े होंगे, यूपी बोर्ड में तो कम हम देखे थे इसके बारे में चर्चा हुआ है, नौ दस की किताब पढ़ रहे होंगे, उसमें इन तीनों के बारे में तीनों चारों बारे में आता है कि विज्ञप्ति क्या होता है, प्रतिवेदन क्या होता है, समाचार पत्र लेखन क्या होता है। अर्थात पत्र लेखन वाला जो चैप्टर पढ़े होंगे उनको यह यह सब शब्दावली वहां पर देखने को मिली होगी। ध्यान दीजिएगा, कहा जाता है कि उसको प्रतिवेदन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? प्रतिवेदन ना, समाचार पत्र नहीं कहा जाता है। उसमें बहुत सारे एडिटिंग उडिटिंग वाले रहते हैं, कह रहे हैं कि समाचार पत्र और विज्ञप्ति, इसमें भी तो ध्वनि नहीं होती है, विज्ञप्ति आती है तो प्रतिवेदन होता है। प्रतिवेदन एक टाइप का लेटर ही होता है, ध्यान दीजिएगा। जब उसको आप नौ या दस की एनसीईआरटी के हिंदी के लास्ट में देखोगे वहीं पे लिखा है, अंग्रेजी में भी लिखा है। तो प्रतिवेदन क्या होता है जाके पढ़िएगा, उसमें आएगा। विज्ञप्ति क्या होती है, वो एडवर्टाइजमेंट वगैरह में उसमें तो आपका ध्वनि का भी यूज किया जा सकता है। प्रतिवेदन में ऐसा कह रहे हैं, ठीक है। तो डी इसको याद कीजिएगा। यह क्वेश्चन हमको लोअर क्लास से नहीं लगता है, हमको लगता है कि वहीं से उठाया गया है। एक ये भी क्वेश्चन जो है वक्ता एक वक्ता दो, इसमें एक ठो पूरा का पूरा सेंटेंस ही समझ में नहीं आता है, और चूंकि वही गड़बड़ है इसलिए समझ में नहीं आता है। करें वक्ता एक, तव माता गृहम इदानीम पर्यंतम आगतवती वा। अब ये जो आगतवती है ना, स्त्रीलिंग किया गया है, वा माने या। करें तव माता, तव माता तुम्हारी माता ना, तो तुम्हारी माता से संबंधित है यहाँ पर, ठीक है। तव माता गृहम इदानीम पर्यंतम, पूरे घर में आती हैं या, हाँ पूरी बात नहीं समझ में आई। नंबर दो, आम हाँ भाषण श्रवण कौशले अत्र कस्य दोष है। यह केवल आम कह के चुप हो जाता है। अब यहाँ बताओ कि भाषण और श्रवण कौशल में क्या दोष है। पहला वक्ता यह कुछ बोलता है ऐसा, दूसरा वक्ता केवल हामी भर देता है ना, तो भाषण कौशल का यहाँ पे कौन सा दोष है? प्रश्न संख्या सत्रह में। अभी दूसरा वाला तो केवल हाँ या ना में जवाब दे दिया, ये तो बात ही खत्म। यह वाला पूरी बात ही क्लियर नहीं है। ये कर्ता क्रिया कर्म इस सबसे सेट करोगे तो यहीं पूरा पूरे घर में आती हैं या ये क्या समझ नहीं आता, इसीलिए प्रथम वक्ता में ही दोष बताया जा रहा है, यही वाला पूरा का पूरा गड़बड़ है, ठीक। इसको क्वेश्चन पूछना चाहिए कि क्या तुम्हारी माता घर में है, तब वो कहता है हाँ या नहीं या कुछ इस तरीके से, तब ना होता। वो किस तरीके से सेट किया गया है यही चीज नहीं इससे करेक्ट है। प्रथम वक्ता में दोष पाया जाता है। संख्या ये अट्ठारह, लेखन समय संलग्न शील का, ध्यान दीजिएगा वो क्वेश्चन दोबारा आया भी नहीं है, वह क्वेश्चन दोबारा आया भी नहीं है। मैं कई बार कई साल का पेपर मैंने देखा उठा करके, और बहुत कई साल का पेपर हम लोग अलग अलग टेट में करवाए, लेकिन उस क्वेश्चन से संबंधित कुछ और क्वेश्चन नहीं आए कि वो किस तरीके। अरे ग्रामेटिकली शुद्धि करवा लिए होते, कारक वाला शुद्ध करवा लिए होते, या लिंग संबंधी शुद्ध करवा लिए होते, या कहने के तरकीब कितने प्रकार के होते हैं उस पर बना के शुद्ध करवा लिए, थोड़ा उटपटांग सा क्वेश्चन ही बन गया है वो।
आगे देखेगा, लेखन समय संलग्नशील क्रमम एकम, करें क्रमम एकम। लेखन समय, लेखन लिखते वक्त में संलग्न मतलब अगर लिखते वक्त में जो जो चीज आप, जो जो प्रोसेस आप लगाते हो उसका एक क्रम होगा, उसमें एक है, माने उसी लेखन वाले क्रम में क्या है, उपसर्ग, उक्ति, उपवृत्तम या विशेषणम। अब कोई इसको बहुत बुद्धि लगाएगा तो ज्यादा गलत करेगा, कम लगाएगा तो कम ही हो पाएगा। माने लिखते समय में किस, अब इस प्रश्न का जो सही सार्थक अर्थ होना चाहिए जो हम आपको बता दे रहे हैं यहाँ पर, कि लिखते वक्त में कौन सा ऐसा शब्द है या कौन सा इसमें ऐसा टर्म है जिसके क्रम पर विशेष ध्यान देना जरूरी है। वैसे क्रम पे तो उपसर्ग का भी होना जरूरी है कि क्रिया के पहले ही आना चाहिए, तो यह भी हो जाता। हमको तो यह भी लगता है उक्ति और वृत्तम तो छोड़ दो, वो वृत्तम लिखते वक्त में आता है, ये भी लिखते वक्त में आता है, ये भी लिखते वक्त में आता है, ये भी, लेकिन विशेषण को यहाँ पर लिखा गया है। अब यहाँ पर उपसर्ग अक्सर कर करके उपसर्ग वाले जो क्रिया होते हैं उसको एक ही मान लिया गया, क्रिया के साथ में जो उपसर्ग लग जाते हैं उसको एक ही मान लिया गया, लेकिन जो विशेषण अलग टर्म है, एक अलग पद है, यह जो है जिसकी विशेषता बताई जाती है जस्ट उसके पहले आता है ना, तो इसलिए इस वाले को करें कि यह संलग्न क्रम मतलब एकदम जस्ट लगा हुआ क्रम के साथ रहे। जबकि उपसर्ग यहाँ पे एक है, अगर कुछ लोग कुछ ज्यादा बुद्धि का प्रयोग करें तो ये भी कह सकते हैं कि गुरुजी इसका भी क्रम निर्धारित होना चाहिए कि जैसे अगर हम बात करें कि किसी क्रिया के या शब्द के पहले ही यह उपसर्ग लगता है, उसके बाद में नहीं लगता है ना, ऐसा। तो एक भ्रांति यहाँ पर एक बार हमको भी हुई थी कि अगर क्रम की बात करें तो ये भी, लेकिन ऐसा देखा गया कि यह जो क्रिया के साथ आता है जैसे अधिगच्छति या आगच्छति, तो यह आगच्छति जो है ना एक ही में रहता है, तो इस कोई इसका आ आगच्छति यह एक ही में रहता है, तो यह गच्छति या ऐसा कुछ लिखा नहीं जा सकता, तो यह एक तो एक तो इसमें चिपका ही है, इसका कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन अगर यहाँ पर विशेषण लगाना हो तो अब विशेषण एक अलग पद से ही हो जाएगा, सन ही सन ही आगच्छति, धीरे धीरे आता है, या फिर आगच्छति सन ही सन ही नहीं होता, सन ही सन ही आगच्छति, आप हिंदी में देखिए धीरे धीरे आता है, धीरे धीरे जाता है ना, तो जाता है धीरे धीरे ऐसा प्रयोग नहीं किया जाता है। तो हमको कई बार लगता है यहाँ पर कि इस जो प्रश्न ये सब बनाए गए हैं इसके पीछे पहले हिंदी में क्वेश्चन बनाया गया है फिर संस्कृत में बनाया गया है, ऐसा हमको लगता है। सीधे संस्कृत वाले संस्कृत में नहीं बनाए हैं। अब आप कहोगे सर किसी में बनाया गया हो उससे क्या मतलब, वो वही समझ सकता है जो सही भाषा को जानने वाला है कि अगर अंग्रेजी में लिख के हिंदी में ट्रांसलेट करें या अंग्रेज हिंदी में लिख के अंग्रेजी में ट्रांसलेट करें, क्या उसमें अंतर नहीं आता है? बहुत आता है। और ऐसा आप लोग नहीं जानते होंगे तो 2013 के आसपास जब बहुत बहुत विवाद हुआ था यूपीएससी को लेकर करके हिंदी भाषा में, जाके सुनेंगे तो समझ में आ जाएगा। वही आ जाएगा कि मेरा सिर चक्कर खा रहा है, my head is eating the circles, My head is eating, my head is eating the circles, ऐसा कर दें, या माई हेड हम लगा ना इज लगा, my head eating eating the circles. अब सर्कल क्या होता है, तस्तरी चक्कर, चक्कर खा रहा है। अरे इसको सीधे सीधे बनेगा I have an headache, I have an headache. Headache है मतलब सिर दर्द कर रहा है, चक्कर खा रहा है। तो अब वो यहाँ पे चक्कर खिलाओगे तो शाब्दिक रूप में खिलाओगे तो ऐसा आ जाएगा। तो इसके अनुवाद में और उसके अनुवाद में जो होता है थोड़ा अलग हो जाता है। भाव का अनुवाद होना चाहिए, अक्षरशः अनुवाद में कई बार क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। नट इसीलिए केवल थोड़ा सा कहीं कहीं हमको भी उटपटांग सा लगता है कि इसका हिंदी सही नहीं बन पा रहा है, दिमाग में सेट नहीं हो पा रहा है, लेकिन समझना पड़ेगा धीरे धीरे। और साहित्य में और ग्रामर का देखोगे तो सटीक आता है क्योंकि वो उसी में बनता है। नटानाम सुक्त समूह वाचक पदम, नटानाम लो, अब अब नटानाम एक होते हैं नट नटो में, अब नटोन में, अब नट का क्या मतलब है, और हम कहें नाटका नाम वो दूसरा है, नाटका नाम नाटकों में इस तरीके का बात आएगा। अब या तो इसको छापने में वास्तव में उसको नटा नाम ही संबोधित कर रहे हो, या तो फिर नाटका नाम होना चाहिए यहाँ पर, वो पहले से छप गया है विभाग के द्वारा, इसलिए सभी जगह नटा नाम ही देखने को मिलता है। इसका अर्थ वहीं से होता है, नाटकों में ही। सुक्त समूहवाचक पद है पात्र का, जो जितने पात्र होते हैं उन्हीं के उन्हीं के द्वारा वह सुक्त समूह कहे जाते हैं। सुक्त या उक्त, सुक्त या उक्ति, ठीक है, आ जाता है, ठीक है। सुक्ति या उक्ति जो होती है ना वो पात्रों के द्वारा ही, अब अध्यापक के द्वारा बनाया जाता है, समूह या जनपद, ऐसा कुछ नहीं। देखो सब ऑप्शन का कोई जैसे लगता है ताले मिल नहीं बैठ रहा है। सुक्त समूह वाचक पदम, अब पूरी बात लिखते हैं कि यह किससे कहवाया जाता है या कौन कहता है, तो पात्रों द्वारा, कैरेक्टर्स जो होते हैं वही होते हैं, ठीक है। यही कहें कि नटा नाम सुक्त समूह वाचक पदम पात्र, बस इतने से ही वो लोग बात अपनी समझ जाते हैं। लेकिन हम लोग इसलिए नहीं समझ रहे हैं, क्यों पता है, क्योंकि हम लोग पहले संस्कृत रूप से बढ़ते बढ़ते नहीं आए हैं, पहले हम लोग हिंदी या अंग्रेजी में खूब आए हैं, दिमाग इधर लगाए हैं, अब संस्कृत की ओर बढ़ रहे हैं, इसलिए थोड़ा सा उटपटांग लग रहा है। कहीं कहीं तो हमको लगता है पूरी पूरी वाक्य वह नहीं पूरा हुआ। जैसे देखो इसमें सूर्य ग्रहणम कदा भविष्यति, अयम प्रश्न, सूर्य ग्रहण कब होता है कि कब होगा, आप बताओ। भविष्यति लिखा है, कब होगा या कब होता है। अब इसमें पूछ दिया जाए कि यह आ, किस किस काल का है, तो क्या बताओगे इसमें किस काल का है। कहीं कहीं बुद्धिमान जन कह दिए कि यह वर्तमान काल में है, और वर्तमान काल पता नहीं कैसे कह दिए, जबकि यह साफ साफ चलता है, इसका रूप ही भवति भवतः भवंती रहता तब वर्तमान काल कहते हैं हम। यहाँ भविष्यति लगा है, भविष्यति भविष्यतः भविष्यन्ति भविष्यसि भविष्यतः भविष्य, तो सीधे सीधे तो यह क्या हो गया है, तो यहाँ पे स्पष्ट दिख रहा है कि यह भविष्यत काल का है, ठीक।
हाँ, अजब गजब आंसर तो लग ही रहा है। कुछ किताब में इसका उत्तर वर्तमान काल डाल दिया गया, तो हम सोचे कहीं ऐसा तो नहीं जैसे अंग्रेजी में होता है कहीं कहीं कि स्टैंडर्ड ट्रूथ हो, ये हो वो हो, तो इसके साथ में इसका नहीं इसका प्रयोग होता है। क्या संस्कृत में भी तो ऐसा नहीं होता है कि सूर्य ग्रहण होता है कब होगा या कब होता है, ऐसा लिख दें। फिर हम कहें ना ना ये बात गलत है, वहाँ मिस्टेक किया ही गया है। और बड़े अच्छे से एक्सप्लेनेशन भी लिखा गया था, याद नहीं है किस पुस्तक में मैं पढ़ा था, लेकिन यह वहाँ पे गलत लिखा था। यह भूत भवि, सॉरी भविष्य काल का ही होना चाहिए, क्योंकि हम सीधे सीधे यह क्रिया को देख रहे हैं। ऐसा कोई नियम तो मैंने नहीं पढ़ा कि इस नियम के तहत में अगर ऐसा कंडीशन रहे तो यह क्रिया रहेगा फिर भी यह वर्तमान काल हो जाए, ऐसा तो हमने नहीं देखा। ठीक, तो हम तो यहाँ पे डी की पक्ष में थे, डी ही की पक्ष में रहेंगे। जिसके किसी किताब में अगर आ, सी छपा हो तो एक बार बताइएगा, साथ अरिहंत में या किसी यूथ में। देखो हम लोग हम लोग भी बहुत सारी किताबों को पढ़ते रहते हैं, और लोग पढ़ें चाहे ना पढ़ें, लेकिन हम तो जरूर पढ़ते रहते हैं। हम बहुत पढ़ते रहते हैं, एनालिसिस करते रहते हैं, ताकि बहुत सारी चीज़ों को समझें। तब जगह बिना पढ़े कैसे ज्ञान होगा? कोई ऐसा मशीन थोड़ी ना कि रात भर सोए सुबह कुछ भी क्वेश्चन आएगा तो कर लोगे। बहुत सारे प्रश्नों को, उत्तरों को बड़ा समझना पड़ता है, देखना पड़ता है। एक से अगर न पचे दूसरे में देखो, तीसरे में पूछो, ऐसा। ठीक है। हाँ, आज भी सूर्य ग्रहण है, कुछ कुछ एरियाज में आज दिखाई देंगे ना। आगे देखते हैं, राष्ट्रीय पाठचर्या रूपरेखा। अच्छा, ई एन सी एफ वगैरह से बहुत कम सी क्वेश्चन आए हैं, कभी कभी आए हैं चमत्कारी के अनुसार या इनके या फिर या फिर पी आई ए के अनुसार एक आध क्वेश्चन नहीं, बहुत ज्यादा संस्कृत में कम आए हैं, और भी आए हैं छह से आठ वाले में। करें तीन एक चार ए उसका नंबर है, जो रू, रूल नियम नंबर है, तीसरे अध्याय पहला, ये सब एक दशमलव चार नियम लोग सब क्या है। इसके रिकमेंडेशन रिकमेंडेशन प्रबोध के अनुसार विद्यालयों में पठन लेखने विशेषम अवधानम न आवश्यकम। लो अब इस क्वेश्चन को समझाना थोड़ा हमारे लिए एक तरीके से उल्टी गंगा बहाने जैसा होगा, ध्यान से समझना। कह रहे हैं कि इस रिकमेंडेशन के अनुसार पढ़ने लिखने के विषय में के विषय में अवधानम न आवश्यकम, माने ज्यादा ध्यान। अब ध्यान देना, एक है यहाँ अवधान, एक होता है व्यवधान। तो व्यवधान नहीं अवधान, अवधान यहाँ सीधे सीधे ध्यान है लिख देते। ध्यान नहीं आवश्यक है विशेषतया कश्याम भाषायाम, किस भाषा किस भाषा में विशेषता, मतलब अगर सीधे कहें तो एनसीएफ के अनुसार जो हम समझते हैं, हम बता रहे हैं कि एनसीएफ के अनुसार अगर आप मान लीजिए आप विद्यालय में मास्टर हैं तो आपको किस विषय में ज़्यादा ध्यान, बच्चे के ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है, माने किस विषय में बच्चों के लिए ज़्यादा ध्यान देने का आवश्यकता नहीं। मतलब हम जो विषय का ध्यान देते हैं बच्चे किस विषय में, अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत, उर्दू, नहीं तुम इसको ज़्यादा पढ़ो, ये जरूरी है, ये कम जरूरी है, ये अधिक जरूरी है, ये कम, ऐसा ऐसा किस विषय में कम ध्यान देने की जरूरत है। यहाँ पे लिखा रहा है अवधानम न आवश्यक, मतलब ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है।
किस विषय में? कुछ लोग तो पहुंच गए, कुछ लोग सी तक। अब ये दोनों क्वेश्चन, दोनों का दोनों ऑप्शन में एकदम झगड़ा है बिल्कुल। बी और सी, डी ये तो हम कट कर दे रहे हैं, बी और डी हम कट कर दे रहे हैं। यहाँ पे दो बातें आती हैं, ध्यान देना। एनसीएफ के बड़का साहेब के सोचने के अनुसार और हम जैसे बच्चे या बहुत ज्यादा कीवर्ड को पूजने वाले के अनुसार, इन दो तरीके से दो ऑप्शन इसमें से निकलेगा। लेकिन इसमें माना क्या गया है और होना क्या चाहिए, मैं इन दोनों के बारे में आपको बता देता हूं, ठीक है, ध्यान समझना। दो कंसेप्ट यहां पर लगाया जा रहा है। जो लोग बोल रहे हैं सी, उनका अपनी सोच के हिसाब से उनका अपना भी सही है, और जो लोग ए बोल रहे हैं वो पढ़े लिखे विद्वान हैं, उनका अपना भी सही है। कैसे? अगर देखा जाए, मान लो कि अगर हम मातृभाषा पे चलें तो किसी भी स्कूल में मातृभाषा पे सिखाने का क्या जरूरत है, मातृभाषा पे ज़्यादा जोर देने की क्या जरूरत है? क्योंकि मातृभाषा तो सहज रूप से बच्चे को अपने आप ही आ जाएगा, बड़े सरल तरीके से आ ही जाता है। तो उस पर तो बच्चा खुद ही इतना ज़्यादा सजग है, अपना खुद ही काम कर लेगा, तो इस पर भी अध्यापक नहीं ज़्यादा ध्यान देगा तो कोई बहुत बड़ी गलती नहीं करेगा। वो जो नहीं है, जैसे मान लीजिए अगर हमको, हम लोग हिंदी बोलते हैं, हिंदी अब बहुत ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है, बल्कि संस्कृत सिखाते वक्त में बहुत ध्यान देना चाहिए। इंग्लिश वगैरह अगर सीख रहा है बच्चा तो उसमें बहुत ध्यान देना चाहिए कि हाँ सही तरीके से समझ पाए, सही चीज़ सीख पाए। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि हाँ यह इस सोच के, इस विचारधारा के अनुसार मातृभाषा हो जाना चाहिए था कि मातृभाषा में ध्यान देने की जरूरत नहीं है, मातृभाषा तो बच्चा वैसे ही भी कर लेगा। लेकिन एनसीएफ 2005 ही कहता है, अगर मान लीजिए आप मैनेजर या प्रिंसिपल या फलाने या ढेकाने हो गए और आपके, आप अपने स्कूल में चार ठो बच्चों, चार ठो टीचर रखे हैं पढ़ाने के लिए भाषा, भाषा में, और पता चला टीचर जो है आया है तमिल से, अब वो बच्चों को क्या कर रहा है, तमिल सिखाने के लिए कोशिश करने लगा कि हम बच्चों को तमिल सिखाएंगे, जबकि इसका क्लास लगा है हिंदी पढ़ाने के लिए। अब चूंकि वो हिंदी वो जा, आ, कम जानता होगा, तमिल अच्छे से जानता होगा, तो बार बार कोशिश करेगा कि हम तमिल सिखाएं। तो क्या यह प्रधानाध्यापक या मैनेजर को ये कहे कि तमिल सिखाने पर ध्यान देना चाहिए? तब तो उड़िया उड़िया कन्नड़ तमिल सब लगेंगे ज़्यादा देने के लिए। तो जो मैनेजर प्रिंसिपल या ये कहो कि जो नियम बनाने वाले लोग हैं वो ये कहते हैं कि सुन बेटा, तुमको केवल हम तीन बात बता रहे हैं, उस पे ही केवल ध्यान दो, अन्य भाषाओं पर ध्यान देने की जरूरत नहीं है। जैसे तीन भाषा सूत्र होता है, कोठारी आयोग आई तीन भाषा के लिए, एक आया हिंदी और एक आया अंग्रेजी, अंग्रेजी हिंदी और एक मातृभाषा। हिंदी के साथ साथ कुछ लोग संस्कृत अपना उसमें रख लिए हैं, लेकिन कई जगहों पे हम देखे हैं कि एक अंग्रेजी, एक हिंदी और एक वहाँ की मातृभाषा, राजभाषा जो भी रही हो। कहीं कहीं तो ऐसा लिख करके अब आ रहा है कि हिंदी मातृभाषा और अंग्रेजी, मतलब हिंदी आब्लिक मातृभाषा, अंग्रेजी और एक संस्कृत भी, संस्कृत का जगह घुसड़ने के लिए योजना बना लिए हैं। लेकिन इसके अलावा कोई अन्य भाषा पर नहीं, आपको बहुत ज़्यादा टाइम पास नहीं करना है। इनका मतलब यह है, ये गवर्नमेंट का आदेश आया कि आप जो है बहुत सारी भाषाओं पर पढ़ाने की जरूरत नहीं है, आपके लिए जो निर्धारित की गई है वही भाषा पढ़ाइए। इसीलिए कई परीक्षाओं में निर्धारित कर दिया जाता है कि आप लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू, मतलब केवल दो लैंग्वेज पे काम करें, चाहे जो दो लैंग्वेज पे काम करें।
कभी कभी ऐसा आता है कि नहीं आपके यहाँ यह यह और यही लैंग्वेज चलेगा, इससे ज़्यादा लैंग्वेज आप नहीं चलाएंगे। तो इसका मतलब इनका यह है कि हम बच्चों को बहुत ज़्यादा भाषाओं को जान सिखाने के चक्कर में नहीं पढ़ना है, अन्य विदेशी भाषाओं के चक्कर में नहीं पढ़ना है, बल्कि जो निर्धारित किया गया उन्हीं में पढ़ना है, और निर्धारित वाले मातृभाषा आ जाती है। तो ये दोनों सोच के अनुसार लोग अपना अपना उत्तर किए, लेकिन इसका अन्य विदेशी भाषाओं, अगर मान लीजिए आप मातृभाषा में बात कर रहे हैं तो क्या इसका मतलब आप विदेशी भाषाओं को सपोर्ट करवाएंगे इतना तगड़ा? बहुत सारी विदेशी भाषाओं को, अन्य विदेशी भाषाओं को, माने अन्य विदेशी भाषा मतलब बहुत सारी भाषाएं आ जाती हैं। तो ऐसा यहाँ पे एक मतलब जिम्मेदार आदमी होने की वजह से कहा जाए कि बहुत सारी भाषाओं के चक्कर में नहीं पड़ना है, जो एक दो भाषा निर्धारित है उसी पे काम करिए, ए करेक्ट हो जाएगा। दोनों सोच में बता दिया कि जो लोग सी बताए हैं ओ की किस लिए बताए हैं, और जो मैं अभी बताया हूँ ए ओ किस सोच के अनुसार बताया गया है, मैं दोनों बता दिया। जो जो लोग सी बताएं, अगर सोच बताएं कि हाँ क्या उनकी वही सोच थी कि दूसरी सोच थी, हमको बिल्कुल उम्मीद है कि वो वही सोच से ही वह उस उत्तर की ओर गए होंगे और वह उत्तर का आंसर किए होंगे। चलो, एतयोः द्वंद्वयोः कः युग्मः संज्ञानात्मक स्वरूपं प्रदर्शयति। इस इसमें से बताइए कि कौन द्वंद्वयोः, इन दोनों में ही होना चाहिए, ए द्वयोः हो ना, इन दोनों में एतयोः द्वंद्वयोः कः युग्म, इन दोनों में से कौन संज्ञानात्मक स्वरूप को प्रदर्शित करते हैं। संज्ञानात्मक स्वरूप क्या होता है, अब ये देखो, संज्ञानात्मक शब्द से अगर परिचित होंगे आप लोग तो कर सकते हैं। व्याख्यात्मक शाब्दिक, भावात्मक औचित्य औचित्य संपन्न, कर्तरि कर्मणि प्रयोग, संपूर्णम विश्लेषणात्मक। इस प्रश्न इस प्रश्न को भी करने में थोड़ी हालत खराब हो जाती है ना, होता है ना। वैसे हम एक बार सोचे कि संज्ञानात्मक स्वरूप में कर्ता कर्म वाला भी आ जाए, लेकिन कहे नहीं, वो उससे भी ज्यादा है संपूर्णात्मक और विश्लेषणात्मक। संपूर्ण संपूर्ण संपूर्णम और विश्लेषणात्मक में ध्यान देना, जो विश्लेषण होता है ना, इसके लिए अधिक ज्ञान की जरूरत पड़ती है, ज्ञान का होना ज्यादा जरूरत पड़ता है ये विश्लेषण के लिए। आपके पास कई तरकीब होनी चाहिए, कई आइडिया होने चाहिए कि आप उसको अलग अलग तरीके से उसको एक्सप्लेन कर सकें, ठीक है। नहीं नहीं, ये बी वाला, डी वाले को माना गया, ठीक है, डी डी को लो। कुछ पढ़ो समझो, कुछ सीखते चलो, कुछ रटते चलो, कुछ लिखते चलो, ऐसा लिए बनाया गया। भाषा अवगमने पर ये ध्यान देना, यह सिक्स टू एट्थ लेवल का क्वेश्चन पेपर मैं करवा रहा हूँ, ठीक, थोड़ा इसलिए टफ आया है, प्राइमरी लेवल में थोड़ा सा सरल आ जाता है, तो घबराने की बात नहीं है, आप दोनों लेवल के लिए बिल्कुल तैयार हैं, बहुत ज़्यादा अंतर नहीं होता। भाषा अवगमने परीक्षणे च पत्राधारः पोर्टफोलियो इदम इदम। देखो एक दिन आया था कि भाषा अधिगमन परीक्षण का जो जो पोर्टफोलियो हो पोर्टफोलियो है वह क्या निर्देशित करता है, क्या उसमें ये सेम सेम ऑप्शन नहीं थे, ऑप्शन बिल्कुल अलग थे। जबकि हिंदी में हम देखें अगर क्वेश्चन रिपीट करता है तो उसका ऑप्शन वो रिपीट कर जाता है। संस्कृत में ऐसा नहीं है, वो बार बार डिजाइन करते हैं। प्रत्यवधौ शिक्षकेन कृत विद्यार्थी स्वभाव लेख, काल काले लेखन परीक्षा, मौखिक परीक्षा, विद्यार्थी नाम अवगमन अभिवृद्धि सूचकम काल संगम निश्चित काल। हाँ देखो यहाँ पे निश्चित काल में अवगमन अभिवृद्धि के लिए जो सूचक होता है ना, उसका कार्य संग्रहण विद्यार्थियों का, यह यह होता है पोर्टफोलियो। यह भाषा अवगमन परीक्षण का जो पोर्टफोलियो है, जो विभाग है, वह इसको बताती है। ठीक है, आयुष्मान भव, दिग्विजयी भव, चिरंजीव यशस्वी भव, कीर्तिमान भव। भाषा सीखने का जो और परीक्षण का जो भी है, ये इसका जो पोर्टफोलियो कैसे जो विभाग है उसका नाम, उसका वह, वह किधर इशारा करती है, किसको निर्देशित करती है, माने किससे संबंधित है, विद्यार्थियों के अवगमन अभिवृद्धि, माने जो सीखे हैं उसमें कितनी वृद्धि है उसकी सूचना के संदर्भ में कार्य संग्रहण निश्चित समय समय पर जो हुआ है उसका विभाग कहा जाता है। कितना सीख पाया बच्चा। अब लो एक ये शब्द आ गया, इसको ध्यान से समझो। अंग्रेजी में डिकोडिंग और संस्कृत में विसंज्ञा है। लो विसंज्ञा को अगर हम डिकोडिंग कहें तो डिकोडिंग का तो जल्दी समझ में आ जाता है कि पढ़ते वक्त में डिकोडिंग का क्या मतलब है। डिकोडिंग एक होता है कोडिंग, होता है डिकोडिंग। कोडिंग में बहुत सारे इंफॉर्मेशन को लॉक किया जाता है, डिकोडिंग में उस संकेत या उस चीज को देकर करके हम लोग क्या करते हैं, उसको समझ पाते हैं, माने थोड़े से ही पूरी बात को हम लोग अलग से समझ लेते हैं। तो क्या होना चाहिए, मतलब इसके लिए इसमें जो डिकोडिंग होता है उसमें अब बताओ क्या होता है। विदेश भाषा अवगंतुम, विदेशी भाषा का अवगमन, एलसीटी मध्य प्रयुक्त क्रिया। अब ये एलसीटी क्या है, कौन सा टेक्नोलॉजी है भाई, हैं? ये एलसीटी कौन सी टेक्नोलॉजी है? लिसनिंग और कम्युनिकेशन वाली टेक्नोलॉजी है यहाँ पे, ठीक है, सुनना और संप्रेषण वाला के मध्य प्रतिक्रिया, डिकोडिंग का इतना ज्यादा अच्छा नहीं। किस समस्या समाधानम कर तुम, अरे यहाँ पे कैठ हो गया, ये बी वाला यहाँ पे होना ही नहीं चाहिए, देखो आगे से बी आ गया होगा कहीं इधर। करें विश्लेषण कर तुम अवगंतुम च, विश्लेषण करने के लिए और समझने के लिए डिकोडिंग किया जाता है। कोडिंग और डिकोडिंग, डिकोडिंग में क्या आ जाएगा, विश्लेषण करने और जानने के लिए, अवगंतुम मन सीख समझने के लिए, ठीक, उसके लिए डिकोडिंग वाली यह सिस्टम लगाई जाती है। डिकोडिंग का मतलब लॉक कर करके दे दिया जाए या किसी कोड में कूटबद्ध कर दिया जाए, फिर उसको समझना हो तो विश्लेषण और समझने के लिए। भवान पृच्छतु, आप पूछते, आप पूछो, अस्माकम लक्ष्यम किम, आप पूछते हैं क्या हमारा लक्ष्य क्या है। अहम एकेन पदेन उत्तरम वदामि, हम एक पद में केवल उत्तर देते हैं, विजय। इस प्रकार का प्रश्न है। लो, मतलब आप हमसे पूछते हैं कि आपका लक्ष्य क्या है और मैं एक लाइन में, एक शब्द में उत्तर दिया, क्या, एक पद में, विजय। यह किस प्रकार का है? यहाँ पे देखो जो सहज पीछे था ना, यहाँ पे लिख दो सहज। यह रीति युक्त है प्रश्न, या सहज है, या विवरणात्मक है, या आलंकारिक है। तो सबसे पहली बात कि यह आलंकारिक कैसे हो पाएगी, इसमें कौन अलंकार है। बहुत ज्यादा विवरण नहीं दिया तो विवरणात्मक भी नहीं होगा। अब ये रीति युक्त माने परंपरागत तरीके से वैसे ही है या सहज है, इसमें से आप क्या कहोगे? तो हमको लगता है सहज कहना ज्यादा सही है, ठीक, सहज कहना ज्यादा सही है। रीति युक्त वाले में कुछ ऐसा भी होता है ना कि हमारा लक्ष्य विजय है, हमारा लक्ष्य क्या है? हमारा लक्ष्य, जी श्रीमान जी मेरा लक्ष्य विजय है, जी श्रीमान जी फलान श्रीमान जी, ऐसा बोलना। तो हमको लगता है वो परंपरागत उसे सिखाया जाता है बच्चों को, कुछ भी उत्तर दो, तो तुम्हारा क्या नाम है? श्रीमान जी मेरा नाम फलाना है। तुम्हारे पिताजी का क्या नाम है? श्रीमान जी हमारे पिताजी का नाम यह यह है ना, यह यह मतलब दो ठो नहीं फलाने हैं। आपके माताजी का क्या नाम है? श्रीमान जी, माने परंपरागत मतलब एक पैटर्न में दे रहा है उत्तर ना। हाँ बिल्कुल, तो इसमें क्या होना चाहिए, सहज ही ज्यादा करेक्ट यहाँ पे अप्रोप्रिएट आंसर होगा, जो सुटेबल जिसको कहते हैं। छब्बीस नंबर में एक सहयात्रिक गवाक्ष समीपे आसीन। अब देखो, अब गवाक्ष से, अब एक गवाक्ष किसी को पता नहीं होगा गवाक्ष माने क्या होता है, ठीक। कभी कभी यही क्वेश्चन बन के आ जाता है कि निम्नलिखित में से इसका हिंदी अर्थ क्या होगा, इसका केवल गवाक्ष, या फिर इसको संस्कृत में क्या कहते हैं, या इस संस्कृत शब्द का सिनोनिम्स या पर्यायवाची और क्या होगा, इस तरीके के शब्दावली लिख करके के आ जाता है। एक सहयात्रिक, एक सहयात्रिक माने एक सहयात्री मतलब जो साथ में चलने वाला यात्री होता है। गवाक्ष समीपे समीपे आसीन, गवाक्ष मतलब खिड़की के, खिड़की मतलब वो झरोखा जिसको बोलते हैं, इसका शुद्ध हिंदी बनेगा झरोखा। जो लोग राजस्थान में गए होंगे और वहां पे देखे होंगे आ, हवा महल, तो उसमें तमाम झरोखे बने हैं ना, झरोखा जहाँ से हवा आता है। हम लोग जनरली गांव में खिड़की कह लेते हैं, हालांकि अब खिड़की थोड़ी और लंबी चौड़ी बनने लगी। एक सहयात्री का गवाक्ष समीपे है आसीन, एक जो सहयात्री हुआ गवाक्ष के मतलब खिड़की के समीप बैठा है। भवान आप न गवाक्षम पिहितुम इच्छति, क्या आप गवाक्षम पिहितुम इच्छति मतलब वहां तर वहां बैठना चाहते हैं, इसका मतलब वहां बैठ के हवा पीना चाहते हैं, इसका मतलब वहां हवा लेना चाहते हैं। इसके लिए भवान तम कथम अनुरोधम करोति, तो किस तरीके से आप उससे अनुरोध करते हैं, ठीक, आप उससे किस तरीके से अनुरोध करोगे कि भैया हमको थोड़ा हवा, या फिर फलाने आप भी हवा ले लीजिए, हमको हवा ले लेने दीजिए, या किसी और को बैठाने की अगर रिक्वेस्ट करनी है कैसे करेंगे। भवता गवाक्षाम पिहितुम शक्यते वा, गवाक्षम मम कृते पिहितु, कृपया गवाक्षम पिहितु, गवाक्षम पिहितु शक्यते वा। प्रश्न संख्या 26, ढेर परंपरागत के तरीके से लोग यहाँ पर सोचते हैं, एक नॉर्मली सोच लेते हैं। अब उससे पूछ रहे हैं, भवता गवाक्षम पिहितुम शक्यते वा, क्या ऐसा कर सकते हैं? ध्यान देना, क्वेश्चन मार्क यहाँ बना है, यहाँ नहीं लगा है, और जो लोग कृपया के साथ जा रहे हैं यहाँ क्वेश्चन मार्क के नहीं लगा है। कृपया यह लीजिए, अब यह लीजिए तो पूछने की कोई बातें नहीं है, इसलिए यह कट गया। जब दो कट गया तो गवाक्षम पिहितुम शक्यते वा, या भवता आप ना, भवता भवती आप पढ़े होंगे, तो यहाँ पर ए वाला जरा सही हो गया, यहाँ पर इससे अच्छा ए वाला करेक्ट है, तो ए हो जाएगा राइट। शीत कहाँ हो जाएगा, कृपया लगाओगे लेकिन यहाँ पूछने के लिए कह रहा है, अनुरोध करोगे कुछ कहने के लिए कृपया। अच्छा अनुरोध करने में अभी हो जाता है हाँ, कि कृपया गवाक्ष लीजिए, मतलब हवा लीजिए या खिड़की तरफ बैठ जाइए, ऐसा भी हो सकता है। क्या आप वहां बैठ सकते हैं, क्या आप वहां बैठ सकते हैं, इसलिए ये पे चला गया है। सी वाले पर लोगों का दिमाग जाता है कृपया शब्द की वजह से ना, कृपया आप ये ले लीजिए, इतना रिक्वेस्ट माने अनुरोध, हालांकि यहाँ पे कहा गया है अनुरोध का मतलब ही हो जाता है रिक्वेस्ट, लेकिन अब यहाँ पर कहा गया उसको किस तरीके से भगवान तम कथम किस तरीके से अनुरोध करेंगे, तो इस तरीके से कहा गया है कि इस तरीके से करेंगे, ठीक है। हालांकि यहाँ पे एक तरीके से आदेशात्मक हो गया ना, आदेशात्मक हो गया कि उसका मन न ले तो क्या करोगे, जबरदस्ती। संभाषण मिदम पठतु, देखो कुछ मैं कठिन अभी इसलिए ले रहा हूं ताकि सर सरल कठिन सब देख लो आप लोग, आगे फिर सरल सरल मिलेगा बहुत। आगे जब आप सत्रह सोलह सत्रह अठारह के आसपास आएंगे तो इतना ज़्यादा कठिन झमेला नहीं है, तब तक आपका ज्ञान भी मजबूत हो जाएगा। संभाषण मिदम पठतु, संभाषण मिदम इस संभाषण को पढ़ो। अत्र अध्यापकः, यहाँ अध्यापक, अध्यापकः फिर अध्यापक है ना, अथवा भवान, अध्यापक या आप, कथा पुस्तकमेकम, कथा पुस्तक में एक पठितुम इच्छति, माने एक कथा पुस्तक पढ़ने की इच्छा करते हैं, आप कथा पुस्तक पढ़ने की इच्छा करते हैं, क्वेश्चन मार्क लगा दिया, इसका मतलब वो क्वेश्चन पूछ रहा है, क्या वगैरह शब्द नहीं लगाया है। शिष्य कहा आम, हाँ, अध्यापक आम कृपया, तो पढ़ो, हाँ कृपया, माने अब अब देखो यहाँ पर दो लाइन लिख दिया गया है। अगर यह शिष्य पूछा या शिष्य कहा कि हाँ ठीक है, तो शिष्य रिक्वेस्ट कर रहा है अध्यापक से अध्यापक, तो यहाँ पे कहा अध्यापक, जैसे हम लोग पढ़ते हैं अध्यापक डैश, शिष्य फिर डैश, अध्यापक फिर डैश, इस तरीके से अगर लिखा गया है, छप गया वहां पे, तो अब अब एक बार शिष्य कह दिया कि हाँ, तो फिर अध्यापक फिर हम ही क्यों, अच्छा तो करो कृपया, इस तरीके की बात मैंने एकदम ठेठिया करके लिखा गया है इस लाइन को। अब एकदम जैसे लग रहा है कि अध्यापक पूछ रहा है, अध्यापक अत्र अध्यापक, यहाँ अध्यापक, फिर अध्यापक डैश, अध्यापक या आप कह रहे हैं। अब अध्यापक या आप कह रहे हैं कि क्या करिए, तो शिष्य कह रहा है हाँ, अध्यापक या आप फिर कहोगे हाँ कृपया चलो करो, माने एक तरीके से हामी भर रहा है, एक तरीके से अनुमोदन कर रहा है ना, लेकिन किसकी किसकी अनुमोदन? अगर शिष्य रिक्वेस्ट किया होता तब तब तो मान लीजिए टीचर करता, लेकिन यहाँ तो आम आम दोनों लोग कह दिए, हाँ आम आम दोनों लोग कह दिए। और यहाँ पे अगर देखा जाए तो पूछने का क्रम तो अध्यापक का है, शिष्य हामी भरा है। लेकिन अभी जब आप इसको पढ़ोगे, चूंकि यह दोबारा फिर यह कर दिया, तो यहाँ पे यह करने की कोशिश कर रहे हैं, एकदम एग्जैक्टली सही नहीं छपा है। हम यहाँ पे अपने टाइपिंग दोष नहीं, हम आप ओरिजिनल पेपर देखो तब भी यहाँ पे इसी तरीके का लिखा गया है। मतलब पहले लाइन में ध्यान देना क्या लिखा गया है कि संभाषण संभाषण मिदम पठतु, इस इस संभाषण को पढ़ो, माने वहां पे जो लिखा गया था उसको पढ़ो। अत्र अध्यापक, यहाँ अध्यापक, अध्यापक करा या आप कथा पुस्तक में कम पठतुम इच्छति, एक एक कथा पुस्तक पढ़ने की इच्छा करते हैं। इतनी बात आपको ब्रैकेट में डालना चाहिए।
इतनी बात आपको ब्रैकेट में डालना चाहिए, ठीक। माने हमारा मन या आपका मन कर रहा है कि हम एक ऐसा कथा पुस्तक पढ़ें, इसके लिए अब प्रोसेस स्टार्ट होती है। शिक्षक शिष्य करा आम, हाँ, अध्यापक करा आम कृपया। अब इसके अनुसार से क्या सही हो जाएगा? पाठन आरंभम कर्तुम विनयन सूचयति, पाठ आरंभ करने के लिए विनय, विनय से या विनय पूर्वक जो है सूचित सूचित करता है। हाँ बिल्कुल, आम कृपया सूचित तो कर ही रहा है कि हाँ ठीक है कर देते हैं, चलो करते हैं, कृपया लगा है, विनय पूर्वक हो ही गया। लेकिन कुछ विद्वान जन अपने पुस्तकों में इस प्रश्न का उत्तर करना चाहते हैं कि शिष्य से प्रार्थना अनुमोदते, कि शिष्य के प्रार्थना का अनुमोदन करता है। तो यहाँ शिष्य प्रार्थना किया ही कब है, ये तो हामी भर रहा है। तो हम हम यहाँ पर यह कहना चाहते हैं कि जहां भी अगर जिस पुस्तक में अगर आप लोग पढ़े हैं कि शिष्य से प्रार्थना अनुमोदते, वो हमको थोड़ा उचित नहीं लग रहा है, क्योंकि वहां और स्पष्ट कोई, ये दो तो ऐसे भी नहीं सही है, ठीक, ये तो दोस्तों तो ऐसे भी सही नहीं है, विनय पूर्वक संबंधित भाषा अनुष्ठान क्रम में ये, ये चीज है ही नहीं, ये इसका तो मतलब ही नहीं है। यहाँ देखो दो ऑप्शन में, पाठन आप पढ़ना आरंभ करने के लिए विनय विनय से जो है सूचित करते, विनय से माने विनय आदमी नहीं है, विनय पूर्वक सूचना है यहाँ एक तरीके से, हाँ बिल्कुल कृपया वगैरह सब लगा है और एक तरीके से विनय किया जा रहा है कि हाँ आप ऐसा किए, हम कहें हाँ ठीक है करेंगे, ये बात यहाँ पे सही है। लेकिन अगर जो जिस पुस्तक में यह छपा है कि शिष्य से प्रार्थना अनुमोदते, कि शिष्य की प्रार्थना का अनुमोदन करते हैं, तो शिष्य यहाँ प्रार्थना कर ही कहाँ रहा है? हमको तो यह नहीं समझ में आ रहा है कि शिष्य प्रार्थना कहीं इसमें किया है। क्या आप लोगों को ऐसा कुछ दिख रहा है क्या कि इसमें शिष्य कहीं प्रार्थना कर रहा हो? हो सकता है हमको संस्कृत नहीं आती हो, आप लोग ज्यादा विद्वान हो समझ जाएं, ऐसा आप लोग को लगता है? हमको नहीं लगा, इसलिए हम ए तर जाएंगे। कहीं किसी किताब में जो है बी लिखा है। संस्कृत में बड़ा झोल इसलिए बना दिया गया है क्योंकि बहुत सारे लोग अभी इस पर जो है शुद्धिकरण में नहीं गया, बहुत सारे किताब भी नहीं छापे हैं, कुछ लोग छापे हैं ना, तो जौन एक पब्लिकेशन गलती छाप दिया कि फलाने का डी, और डी भले से गलती छाप दिया, वो ढेकाने पब्लिकेशन नहू पब्लिकेशन नहू, सब लोग एक दूसरे का देख के उत्तर छापे हैं सभी लोग। उसके बारे में कोई अपना तर्क देना या कुछ करना बहुत कम लोग, एक आध दो लोग तर्क दिए भी हैं तो गलत चीज़ को बहुत अच्छे से समझा दिए हैं कि हाँ हाँ यह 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 कारण है, इसलिए यह सही हो गया। हमको समझ में नहीं आता है कभी कभी कि गलत चीज़ों को सही समझा देते हैं। चलो बताओ, प्रकारात्मक शब्द है जो फंक्शनल वर्ड है, ऐसा ऐसा क्वेश्चन संस्कृत में देखोगे कहना कि अब किस शब्द में प्रकार का सूचित सूचना मिलता है? कोई भी नहीं। रचनात्मक में, विक्षिप्त में या सर्वे। हम्म प्रश्न संख्या 28। जब इस टाइप का हम प्रश्न पढ़ते हैं तो कुछ लोग कहीं कहीं लिखा है कुछ भी नहीं है, कुछ लोगों जो है रचनात्मक में मान लेते हैं कि यह एक फंक्शनल वर्ड है, जैसे अगर हम हम ये कहें कि इसके कितने भेद हैं, इसके कितने भेद हैं, तो जो एक भेद शब्द आया है उस वो पता चल रहा है कि भेद अगर बताना स्टार्ट करेंगे तो कई भेद बताएंगे ना, वहां यह प्रकारात्मक में हम डाल सकते थे। और अलग से हम प्रकारात्मक या फंक्शनल वर्ड्स बहुत सारा ढूंढे तो एग्जैक्टली जो शब्द मिले हमको, आप लोग खुद जाकर के गूगल कीजिएगा कि फंक्शनल वर्ड, ठीक, फंक्शनल वर्ड्स क्या होते हैं और इसके चार शब्द से एग्जाम्पल ढूंढिएगा, ठीक है, तो आपको समझ में आएगा कुछ ऐसे जिससे कुछ वहां से कुछ प्रकार से संबंधित निकल के आएगा। लेकिन यहाँ पे विक्षिप्त तो है नहीं, सर्वे वाले में कुछ आएगा ही नहीं, किमपि न और सर्वे तो दो ऑप्शन है। जैसे आता है ना कि फलाने ए बी, इसमें से कोई नहीं, इसमें से सभी, इस तरीके का। तो जब किमपि न और सभी ये दोनों आ गया तो सभी और किमपि, सर्वे तो है ही नहीं, कट कर दो, सभी है ही नहीं इसमें से। विक्षिप्त, विक्षिप्त अलग होता है, विक्षिप्त इसका शुद्ध हिंदी ही विक्षिप्त है यार। अब इसको किस तरीके से और सिनोनिम से अंग्रेजी आ जाए तो बता देते, चलिए याद आकर बताते हैं। किमपि न, कोई भी नहीं, अब इसमें से कोई भी नहीं, अब या तो कोई भी नहीं काट दो कि हाँ इसमें से कोई नहीं है, थोड़ी सी अंश जो मिल रही है वो रचनात्मक मिल रही है, ठीक। तो रचनात्मक एक ऐसा शब्द है जिसमें आप इसके बहुत सारे ब्रांचेस बना सकते हैं, मतलब रचनाओं को करने की आप स्वतंत्रता, आप कई तरीके की कुछ किसी चीज की रचना कर सकते हैं। इसको कहीं कहीं रचनात्मक माना गया है और एग्जैक्टली जो रचनात्मक शब्द है उसको आप ढूंढ के निकालोगे तो बहुत लास्ट में ये दिखाई देगा, ऐसा कुछ क्रिएटिव वाला शब्द है। तो हम यहाँ पर क्रिएटिव को ले ले रहे हैं, ठीक, हम यहाँ पर क्रिएटिव को ले ले रहे हैं और राइट आंसर बी करेंगे। कुछ लोग माने हैं, कुछ लोग कहें कि नहीं इसमें से कोई नहीं है, ठीक, कुछ लोग, लेकिन यहाँ पे हम बी ले लेंगे कि हाँ चलो रचनात्मक में हो सकता है, क्योंकि वो एक अच्छा शब्द है, उससे कुछ बहुत सारी रचनाएं की भी जा सकती हैं, फंक्शनल वर्ड हम मान भी सकते हैं। अगर आपको ढूंढना हो तो आप गूगल जरूर कीजिएगा फंक्शनल वर्ड्स और कुछ एग्जाम्पल, ठीक है, तो उसको हाँ उसको थोड़ा सा दिमाग में कुछ सीखने को मिल रहा है तो उसको सीख लो। जैसे उस दिन हम बताया था ना सवेग परिसर्पण क्या है, जो जो सूचनाएं सही न रहे या जो उससे संबंधित न सूचनाएं उसको छोड़ देना ही सवेग परिसर्पण है, तो इसको हम पढ़ लिए, याद हो गया। इसी तरीके से आप लोग भी कुछ पढ़िए, समझिए, याद कीजिए। एक दो क्वेश्चन और। अध्ययन समय में विशेषण पदम, अब देखो विशेषण पदम को आप लोग यहाँ पर एडजेक्टिव वगैरह कुछ नहीं कहा गया, मॉडिफायर कहा गया। क्या कहा गया? मॉडिफायर। जब हम लोग विशेषण पढ़ते हैं सीधे आता है एडजेक्टिव। तो अध्ययन समय में विशेषण पदम कौन कौन, जैसे शक्यते या शक्यते स्म या शक्य या संभावनम, अत्राय केंद्रित, इससे इससे जो है इन सब जो वाक्य हैं यह कर सकते हैं या कर कर सकता है, कर सक कर संभावना है कि कर सके, इस तरीके का। इससे अत्राय केंद्रीकृत, यह केंद्रीकृत करती है, केंद्रित करती है किसको, मतलब यह सेंट्रलाइज किसको करती है, मतलब इसके पीछे मूल भावना क्या है। प्रश्न संख्या उनतीस में क्या है इसका भाई, तेषाम वाक्यात्मकम स्थानम तेषाम अयम पूर्व पदार्थम, पूर्व पद का अर्थ तो है नहीं, संदर्भानुगुणम अर्थम, हाँ संदर्भ के अनुसार उसके, उसके गुण और उसके अर्थ, ये कह सकते हो कि कोई भी बात अगर कुछ बताई जाए एग्जैक्टली उसमें यह कारण न बताया जाए तो उससे आप कंक्लूजन निकाल सकते हो कि हाँ इसमें यह यह हो सकता है। इसका मतलब उस संदर्भ के अनुसार उसमें क्या हो सकता है, क्या अर्थ हो सकता है, उसका आप लोग यहाँ पर आ, अंदाज लगा रहे हैं। तो इसके अनुसार जो है यह सी वाला करेक्ट हो जाएगा। ठीक, उस वाक्य के अनुसार एग्जैक्टली स्थान पे हम दूसरा शब्द रख देते सर्वनाम जैसा, तो ये तो एग्जैक्टली रिजल्ट दे देता है। तेषामयम उनकी जगह पे यह या मैं या कुछ, तो यहाँ पर ये, ये भी सही नहीं है, एग्जैक्टली आंसर दे रहा है। लेकिन यहाँ शक्यते शक्यते स्म संभावना अगर दर्शा दर्शा रहा है, इसका मतलब उस संदर्भ के अनुसार उसके गुणों पर आधारित या उसके गुण अर्थों पर यह क्या हो जाएगा, आधारित हो जाएगा, सी करेक्ट। एक लास्ट क्वेश्चन, पत्रवाहक एकादश वादने पत्रम वितरितवान, पत्रवाहक एकादश वादने माने ग्यारह बजे मान लो, पत्र को क्या करता है, वितरितवान। वितर, ध्यान देना यहाँ वितरितवान लिखा है और यहाँ लिखा है पत्रवाहकेन, यहाँ प्रथमा में यहाँ तृतीया में, इसका मतलब सीधे सीधे हम क्या कर सकते हैं क्या, तो कर्मवाच्य कर्तृवाच्य और कर्म में वाच्य परिवर्तन का यहाँ पर अलग बात है। एकादश वादने पत्रम वितरितम, पत्रवाहक के द्वारा एकादश बजे वादने माने ग्यारह बजे पत्र वितरित किया गया। उपरि दत्तयो दत्तयो द्वयो होना चाहिए, उपरि द्वयो, अच्छा उपरि दत्तयो द्वयो, ऊपर दिए गए दोनों वाक्यों में भेदम स्पष्टीकर्तुम, भेद स्पष्टीकरण के लिए छात्राणाम अवधानार्थम उपयुक्तम अस्ति। छात्रों को ध्यान देने के लिए क्या उपयोगी होना चाहिए, क्रियापद परिवर्तन, कर्तरी प्रयोग अभ्यास, पद प्रयोग अभ्यास, नाम पद कर्म पदस्य च स्थानम वाक्य द्वये नियोजनम। तो प्रश्न संख्या तीस में क्या कहोगे? अब यहाँ पर देखा जाए तो पत्रवाहक पत्रवाहक एकादश वादन वितरितवान वितरितम, इन दोनों पद का क्या हुआ है, अलग अलग प्रयोग किया गया है। अगर हम केवल कहें कर्तरी प्रयोग अभ्यास, हालांकि वाच्य का ही चेंजिंग है यहाँ पे, अगर हम केवल कहें कर्तरी प्रयोग तो केवल कर्ता का प्रयोग थोड़ी किया गया, कर्त कर्तरी का कहने का मतलब ये इंडिकेट कर रहे हैं कि कर्ता से संबंधित केवल, तो कर्ता ही केवल थोड़ी चेंज हो रहा है, कर्तृवाच्य कर्मवाच्य माने वाच्य परिवर्तन में चल रहा है। क्रिया के परिवर्तन यहाँ देखो वितरितवान वितरितम, ये भी क्रिया का परिवर्तन, लेकिन किस नियम के तहत कैसे, तो हम कह सकते हैं पूरी नियम नियम जो है पद प्रयोग प्रभेद कह रहे हैं कि जब पदों का जो प्रयोग किया गया उसके उसके अनुसार जो भेद हुआ है वह है। हालांकि ध्यान देना यहाँ पे प्रथमा और यहाँ पे तृतीया में यह बदल रहा है, एग्जैक्टली कोई एक शब्द नहीं लिखे, नाम पद के स्थान, नाम पद और कर्म पद के स्थान पर दोनों वाक्य का नियोजन किया गया है। अब दोनों को हटा करके तो नहीं किया गया है, दोनों में नाम जो है यहाँ पे हम कह सकते हैं पत्रवाहक या पत्रवाहकेन, यहाँ पे कुछ सस्पेंशन मिल रहा था। तो ये सब सारी चीजों को एक मतलब वही बात ना कि फलाने पूरा तरीके से दोषी भी नहीं है, फलाने पूरा तरीके से हट भी नहीं रहे हैं, तो इसके संदर्भ में एक जो जो एक सटीक मतलब कह सकते हैं कि एक निर्धारित अर्थ तक पहुंचे, तो यहाँ तक कह रहे हैं कि पद प्रयोग प्रभेद है कि भाई उस पद के प्रयोग की वजह से यहाँ पर यह यह वाला रूप बदल गया है और कुछ नहीं।
ठीक, क्योंकि और यहाँ पे पत्रम पत्रम सब कुछ सही है, यहाँ वितरितवान वितरितम, अगर हम इसको हम कहें कि नहीं कर्मवाच्य करण कर्मवाच्य कर्तृवाच्य में, तो यहाँ वितरितवान वाला जो रूप है ये भी बदल जाएगा, वो एते एते वाला चलने लगेगा तो भी एग्जैक्टली पूरा नहीं है। तो हम कह सकते हैं कि इसके पद के प्रयोग से ही यहाँ पर यह परिवर्तन हुआ है, तो सी वाले को हम राइट ले लेंगे। तो आज के लिए यह डिस्कशन इतना ही रहा, आप लोग प्रैक्टिस करते रहें, समझते रहें। सबसे बड़ी बात है कि आप संस्कृत के साथ में कुछ समय दें। संस्कृत में जब आप कुछ समय देंगे, निश्चित तरीके से यह साहित्य वालों को भी बहुत परेशान करती है, व्याकरण वालों को भी बहुत परेशान करती है। समय देंगे तो आपको क्वेश्चन करने का एक तजुर्बा मिल जाएगा, एक ये चीज़ पता चल जाएगा कि हमको क्या चीज़ देखना है, किस आधार पे हम प्रश्न का उत्तर कर रहे हैं। ठीक है, तो इस तरीकों को अगर आप ध्यान दोगे निश्चित तरीके से आप अच्छा क्वेश्चन कर पाओगे। स्टार्टिंग किए हो इसलिए अभी दो तीन दिन में थोड़ा सा अभी आप रम रहे होंगे, और उसके बाद देखोगे कुछ समय के बाद में हम इतना एक्सप्लेनेशन कर देते हैं कि फिर हर पॉइंट जो मैं मैं मुझको जहाँ तक लगता है किस किस सोच पर यह हुआ है, वो सारे सोच को मैं आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ कि इस सोच के आधार पर यह यह। आप देखोगे कि सीडीपी वाली मूल पेडागॉजी यहाँ पर इतना नहीं लग रहा है। सीडीपी वाला जो आप देखते हो कि लिंग भेद, बच्चा कार्य समूह में सीखता है, हाँ, छात्र की शिक्षा, इस तरीके के क्वेश्चन संस्कृत में एग्जैक्टली नहीं आ रहा है। इसीलिए हम थोड़ा इस तरीके से क्वेश्चन पे ही हम लोग चर्चा करेंगे, और इसके बाद में कुछ जो परंपरागत तरीके से जो चीज़ें हैं उस पर भी ध्यान जरूरी है, तो उस पर भी हम करवा देंगे, क्योंकि कभी-कभी दो चार क्वेश्चन परंपरागत पूछ लिए जाते हैं, पाठ्य पुस्तक विधि, ये विधि, वो विधि, ठीक है, तमाम शिक्षण सिद्धांतों से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, नाटक शिक्षण विधि से, अनुवाद शिक्षण विधि से, उससे कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, दो क्वेश्चन उससे भी आ जाते हैं, तो इसलिए उसको भी पढ़ाना जरूरी है। और उधर से राजस्थान में खूब क्वेश्चन आता है उन सब जो बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से, और ये सब तो क्वेश्चन करते पढ़ते ज्ञानात्मक टाइप टाइप क्वेश्चन है, जितना पढ़ोगे उतने तरीके से आ जाए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching. जय हिंद। लेसन कैसा।